हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप अच्छे होंगे और आपको इस कोरोना काल में अपना विशेष ध्यान रखना होगा। आज हम अपने ARRAY के टॉपिक को कंटिन्यू करते हुए ARRAY के सेकेंड टाइप्स को हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे पढ़ना। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, मैंने टॉपिक डाला हुआ है ARRAY और हमारा जो सब टॉपिक है वो है टू डायमेंशन ARRAY। सबसे पहले हम यहाँ पर सिंटेक्स की बात करेंगे। जब भी हम इसको डिक्लेयर करेंगे या डिफाइन करेंगे कहीं पर भी, तो कुछ इस तरीके के कॉन्सेप्ट को हम याद रखेंगे। हम लिखेंगे इंट ARRAY का नाम और ARRAY का जो बिग ब्रैकेट है उसके अंदर एक नंबर डाल देंगे और ब्रैकेट क्लोज करेंगे, फिर ब्रैकेट ओपन करेंगे, फिर नंबर डालेंगे कोई और उसके बाद ब्रैकेट को बंद करके एंड ऑफ लाइन कर देंगे। सबसे पहली चीज़ हमने यहाँ पर लिखी है डेटा टाइप, यानी कि किस टाइप के वैल्यूज़ को ये ARRAY अपने अंदर स्टोर कराएगा। देन उसके बाद नेम ऑफ ARRAY, यानी कि आप ARRAY के, ARRAY का जो आपका नाम है उसको आप क्या दे रहे हैं और किस टाइप से आप उसको यहाँ पर डिफाइन करने वाले हैं। देन उसके बाद नंबर ऑफ रो कितनी है और उसके बाद नंबर ऑफ कॉलम कितने हैं, आप उसको यहाँ पर डिफाइन करेंगे। देन उसके बाद बॉडी बंद कर देंगे। उसके बाद आप अपने प्रोग्राम में नीचे की तरफ देख रहे हैं, एक हमने यहाँ पे किस तरीके से आपका प्रोग्राम आपके वेरिएबल्स की वैल्यू को रखेगा। देखिए नंबर ऑफ रो और नंबर ऑफ कॉलम आपको यहाँ बताने हैं कितने रखे जाएँगे। तो नंबर ऑफ रो और कॉलम से हमारा यहाँ पर क्या मतलब है? इसका हमारा यहाँ मतलब है कि कितनी नंबर ऑफ रो रहेंगी और कितने नंबर ऑफ कॉलम रहेंगे, और रो और कॉलम के कॉम्बिनेशन से क्या चीज़ रेडी हो जाएगी, मैट्रिक्स रेडी हो जाएगी। तो हमने यहाँ पे क्या किया, मैट्रिक्स हमने यहाँ पे बनाई। आप देख रहे हैं मैंने थ्री इंटू थ्री का मैट्रिक्स यहाँ पे बनाया हुआ है और उसकी इंडेक्सिंग को मैंने यहाँ पर रखा हुआ है। इंडेक्सिंग क्या है हमारी, ज़ीरो ज़ीरो है, उसके बाद ज़ीरो वन है, फिर उसके बाद ज़ीरो टू है, फिर उसके बाद वन ज़ीरो है, फिर वन वन है, फिर वन टू है, फिर उसके बाद टू ज़ीरो है, फिर टू वन है और उसके बाद फिर हमारी टू टू है। जैसा कि आप देख रहे हैं ज़ीरो ज़ीरो पर मैंने फर्स्ट वाली ज़ीरो पर लिखा हुआ है आई और दूसरे वाले ज़ीरो पर मैंने यहाँ लिखा हुआ है जे। इस बात का मतलब है कि जो इंडेक्सिंग है, पहले वाली जो फर्स्ट इंडेक्सिंग है वो फर्स्ट फॉर लूप के लिए चलेगी और जो दूसरे वाली है वो दूसरे वाले लूप के लिए चलेगी। यानी कि आई वाली वैल्यू आउटर लूप के लिए चलेगी और जे वाली यानी कि सेकंड वाली वैल्यू इनर लूप के लिए काम करेगी। इसकी इंडेक्सिंग को हमें बहुत अच्छे से समझ लेना है क्योंकि इसकी इंडेक्सिंग के बेस पर ही हम अपने प्रोग्राम में अंदर वैल्यूज़ को स्टोर करा पाएँगे। चलिए इसका एक हम प्रोग्राम देखते हैं।
चलिए हम एक प्रोग्राम देखते हैं जो कि हमें Two Dimensional ARRAY के बारे में बताएगा कि इसके अंदर हमारी वैल्यूज़ को कैसे स्टोर किया जाता है और हमारी कैसे वैल्यूज़ डिस्प्ले होती हैं। इस प्रोग्राम के अंदर सबसे पहले हम दो हेडर फाइल लगाएंगे। हेडर फाइल लगाने के बाद मेन मेथड बनाएंगे। मेन मेथड के बाद जैसे ही आपने यहाँ पे बॉडी शुरू किया तो बॉडी को शुरू करने के बाद आपने देखा इंट लिखा हुआ है, यानी कि डेटा टाइप्स है, किस टाइप की वैल्यू ये ARRAY यानी कि ये मैट्रिक्स स्टोर कराएगी वो हमने यहाँ पर लिखा है। देन उसके बाद मैट्रिक्स का नाम ए आर आर नाम से हमने यहाँ पे मैट्रिक्स लगा दी। उसके बाद फर्स्ट ब्लॉक के अंदर नंबर ऑफ़ रो कितनी होंगी और सेकंड ब्लॉक के अंदर नंबर ऑफ़ कॉलम कितने होंगे। यहाँ पर लिखा हुआ है थ्री थ्री, यानी कि थ्री इंटू थ्री यानी कि नाइन एलिमेंट हमारे इस मैट्रिक्स के अंदर स्टोर किए जा सकते हैं। देखिए, अगर आप ये चाहते हैं कि आपके मैट्रिक्स में डायरेक्ट ही एलिमेंट स्टोर करा दिए जाएं तो उसके लिए ही ये प्रोग्राम है। सबसे पहले आपने क्या किया, एक इंटीजर ए आर आर नाम का ARRAY लिया, थ्री इंटू थ्री का साइज़ अपने यहाँ पे मैट्रिक्स का दे दिया, इक्वल टू लिखा, कर्ली ब्रेसेस ओपन किए और लगातार कंटिन्यू आपने नाइन एलिमेंट को यहाँ पे लिखना शुरू कर दिया। आपने कहा ten comma twenty comma thirty forty fifty sixty seventy eighty ninety तक आपने एलिमेंट को स्टोर कराया। एलिमेंट डाल दिए, बॉडी बंद कर दी, एंड ऑफ लाइन कर दिया। इसमें क्या होगा कि जो डेटा हमारा स्टोर होता है वो रो वाइज स्टोर होता है, यानी कि ज़ीरो ज़ीरो इंडेक्सिंग पे टेन वैल्यू जाएगी, फिर ज़ीरो वन वाली इंडेक्सिंग पे ट्वेंटी वैल्यू जाएगी, फिर ज़ीरो टू वाली वैल्यू पर थर्टी वैल्यू जाएगी। जैसे ही ये वन रो कंप्लीट होगी उसके बाद अगली इंडेक्सिंग जो है कौन सी बैठेगी, वन ज़ीरो, तो उस पर क्या वैल्यू जाएगी, फोर्टी जाएगी। देन उसके बाद नेक्स्ट हमारी इंडेक्सिंग बैठेगी, उस पर फिफ्टी जाएगी और इस तरीके से रो वाइज हमारा डेटा लास्ट कॉलम तक ये स्टोर करा देगा। उसमें लास्ट वैल्यू हमारी नाइन्टी स्टोर हो जाएगी। देन उसके बाद इंटीजर आई और जे नाम के यहाँ पे दो वेरिएबल लिए। देखिए, आई और जे नाम के दो वेरिएबल लेने की रिक्वायरमेंट हमारी यहाँ इसलिए है क्योंकि आपको हमेशा याद रखना है, जब भी आपको ARRAY के अंदर कोई भी काम करना है तो ARRAY के अंदर आपका जो भी काम होगा वो किससे होगा, लूप से होगा। तो <coughs> टू डायमेंशन मैट्रिक्स है, यानी कि मैट्रिक्स है हमारी, टू डी ARRAY है, तो यहाँ पर हमारे दो लूप चलेंगे, एक इनर और एक आउटर। तो इसलिए हमने यहाँ पर आई और जे नाम के दो वेरिएबल लिए हैं। सबसे पहले आप अपनी स्क्रीन को यहाँ पर क्लियर करेंगे। क्लियर करने के बाद आप प्रिंटफ डालेंगे, बॉडी शुरू करेंगे, इन्वर्टेड कॉमा के अंदर आपने यहाँ पे प्रिंटफ में लिख दिया डिस्प्ले एलिमेंट, स्लैश एन लगा दिया। स्लैश एन इसलिए लगाया कि जिससे हमारा कर्सर नेक्स्ट लाइन में पहुंच जाए।
इन्वर्टेड कॉमा क्लोज कर दिया, ब्रैकेट बंद किया, एंड ऑफ लाइन लगा दिया। हमारा मेन मोटिव ये है कि मैट्रिक्स की फॉर्म में एलिमेंट हमारे दिखाई दें। इसके लिए हमने लूप चलाया। आपको लूप चलाना इनर आउटर लूप मैं पहले वीडियोस में दिखा चुका हूँ कैसे चलता है। अगर आपको इनर आउटर लूप चलाने में ज़रा सी भी प्रॉब्लम है तो आप उसको पहले वाली वीडियो को ईजिली देख लें और उसके बाद इस प्रोग्राम को देखें। फॉर लूप में हमने कहा I equals to zero, I less than three और आई प्लस प्लस हमने यहाँ पर कर दिया। फिर उसके बाद हमारा नेक्स्ट लूप अंदर है इसी के फोर में J is equal to zero, J छोटा है थ्री से और J plus plus. Printing statement हमने यहाँ पे डाल दिया। देखिए प्रिंटिंग स्टेटमेंट ध्यान से देखना, inverted comma percentile D slash T. ये जो स्लैश टी है ये क्या काम करेगा, गैप मेंटेन करने का काम करेगा एक एलिमेंट से दूसरे एलिमेंट के बीच में। फिर हमने ए आर आर नाम का जो ARRAY है वो लिया और आई पहले बॉक्स में आई डाल दिया और दूसरे बॉक्स में हमने जे डाल दिया। मैंने आपको बताया था कि फर्स्ट वाले में रो के लिए कंसिडर करेंगे और जे वाले में कॉलम के लिए कंसिडर, यानी कि फर्स्ट इंडेक्सिंग आई से डिनोट होगी, सेकंड वाली जो उसके बराबर में लिखी रहती है वो जे से डिनोट होगी। फिर आप देख रहे हैं नीचे आपने यहाँ पे प्रिंट एफ करके स्लैश एन डाला हुआ है। स्लैश एन यहाँ पे आपने इसलिए डाल दिया जिससे कि आपका जो कर्सर है वो नेक्स्ट लाइन में पहुँच जाए, यानी कि तीन एलिमेंट डिस्प्ले करे फिर नेक्स्ट लाइन में पहुँच जाए, फिर तीन एलिमेंट डिस्प्ले करे फिर नेक्स्ट लाइन में पहुँच जाए। ऐसे ही फर्दर आप मैट्रिक्स को डिस्प्ले करा सकते हैं। अब देखते हैं कि हम लोग ये काम कैसे करता है हमारा लूप। हमने यहाँ पे देखा कि हमारा four I is equal to zero है। कंडीशन हमने चेक करी कि जीरो छोटा है थ्री से, कंडीशन ट्रू है, अंदर आ गया। J is equal to zero, condition check हुई जीरो छोटा है थ्री से, कंडीशन ट्रू है, अंदर आ गया। अब प्रिंटिंग स्टेटमेंट में आप देखेंगे ए आर आर की आई की वैल्यू कितना है ज़ीरो, जे की वैल्यू कितना है ज़ीरो। तो ज़ीरो ज़ीरो इंडेक्सिंग पे हमने आपको बताया था ऊपर वाली लाइन में चलिए कि टेन वैल्यू डाल रखी है। टेन वैल्यू कहाँ डाल रखी है, जीरो जीरो इंडेक्सिंग पे डाल रखी है। तो क्या वैल्यू डिस्प्ले होगी, टेन डिस्प्ले होगी। फिर उसके बाद जे वाले लूप में इंक्रीमेंट होगा, जैसे ही जे में इंक्रीमेंट होगा तो जे की वैल्यू हमारी कितनी हो जाएगी, वन। फिर अंदर आएंगे प्रिंट एफ में। अब सिचुएशन क्या बन गई है, ज़ीरो वन। ज़ीरो वन पे इंडेक्सिंग पे क्या एलिमेंट पड़ा हुआ है, ट्वेंटी। पर जो स्लैश टी है वो टेन और ट्वेंटी के बीच में गैप मेंटेन करने का काम करेगा। वहाँ पर उसने गैप मेंटेन कर दिया, देन जे को फिर से इंक्रीज करा। अब जे के अंदर हमारी वैल्यू हो गई है टू। कंडीशन चेक करी, ट्रू है, नीचे आ गया। अब कंडीशन बन गई ए आर आर की आई और जे, यानी कि जीरो और टू वाली पोजीशन, और जीरो टू वाली पोजीशन पे हमारा कौन सा एलिमेंट है, थर्टी एलिमेंट पड़ा हुआ है, तो उसने वहाँ पे थर्टी डिस्प्ले करा दिया। अब जब जे की वैल्यू टू के बाद थ्री हो जाएगी इंक्रीज होने के बाद, तो कंडीशन हो जाएगी फॉल्स। फॉल्स होने के बाद लूप नीचे की तरफ आएगा और जहाँ पर आपने प्रिंट एफ करके स्लैश एन डाल रखा है ना, इस लाइन को वो रीड कर लेगा। और जैसे ही उसने इस लाइन को यहाँ पर रीड किया तो जो हमने टेन ट्वेंटी थर्टी डिस्प्ले किया था उसके बाद हमारा कर्सर नेक्स्ट लाइन में चला जाएगा और उसके बाद वो आई को इंक्रीज़ करने के लिए जाएगा। अभी आप देखेंगे आई एक बार चला था, जीरो वैल्यू थी, और उसके बाद जे का लूप तीन बार चला, जीरो के लिए, वन के लिए, टू के लिए। तो उसी हिसाब से जो इंडेक्सिंग रही टेन ट्वेंटी थर्टी की वैल्यू प्रिंट हो गई। देन उसके बाद अब जे की वैल्यू कितना हो गई हमारे पास, जे की वैल्यू हमारे पास हो गई है, ओ सॉरी आई की वैल्यू हमारे पास हो गई है वन। वन होने के बाद कंडीशन चेक हुई, अब दोबारा नीचे लूप में गए, जे वाले लूप में गए, J is equal to zero. देखिए जे की वैल्यू फिर से ज़ीरो हो गई, ठीक है, जे की कंडीशन चेक हुई, प्रिंटिंग स्टेटमेंट में पहुंचा, प्रिंटिंग स्टेटमेंट में कंडीशन फिर से सेम आ गई, ए आर आर की आई जे वाली पोजीशन। अब आई में क्या है वन और जे में क्या है ज़ीरो, यानी कि वन ज़ीरो, और वन ज़ीरो पे कौन सी वैल्यू पड़ी है, फोर्टी वैल्यू पड़ी है वन ज़ीरो पे। उसके बाद फिर जे बढ़ेगा, अब जे की वैल्यू कितनी हो जाएगी वन वन, वन वन पे क्या वैल्यू पड़ी है फिफ्टी। फिर उसके बाद आगे बढ़ेंगे, जे की वैल्यू कितनी हो जाएगी टू, वन टू वाली पोजीशन पे क्या वैल्यू पड़ी है हमारी, कितना पड़ा हुआ है सिक्सटी पड़ा हुआ है। फिर उसके बाद कंडीशन फॉल्स, नीचे आएगा, प्रिंटफ में जाएगा, स्लैश एन उसने रीड किया, नेक्स्ट लाइन में चला जाएगा। यानी कि हमारी दो लाइनें, यानी कि दो हमारी जो रो हैं वो लिखी गई हैं ten twenty thirty forty fifty sixty. Then वो आगे बढ़ेगा, फिर आई की वैल्यू के लिए ऊपर जाएगा, आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी इस बार टू हो जाएगी। देखिए जीरो थी तो फर्स्ट रो लिखी गई, वन थी तो सेकंड रो लिखी गई, अब कितना हो गया टू, तो इसका मतलब हमारी थर्ड रो लिखी जाएगी यहाँ पे। और फर्स्ट रो में जब आई की वैल्यू ज़ीरो थी तो जे की वैल्यू कितने बार चली, जीरो वन और टू। फिर उसके बाद क्या हुआ, आई की वैल्यू कितना हो गई वन, फिर जी जे की वैल्यू कितने लिए कितनी बार चली, जीरो वन और टू के लिए चली। अब जब आई की वैल्यू कितना हो गई है टू हो गई है, तो फिर से वो कैसे चलने वाली है, जे की वैल्यू ज़ीरो, यानी कि कंडीशन क्या आएगी टू ज़ीरो, और टू ज़ीरो पे कौन सा एलिमेंट है सेवेंटी। फिर टू वन, टू वन पे कौन सा एलिमेंट है एट्टी, उसके बाद टू टू पे कौन सा एलिमेंट है नाइन्टी। देन स्लैश टी बीच में था तो इसलिए गैप मेंटेन होता हो जाएगा और इक्वलेंट, हाँ, इक्वल होगा बिल्कुल गैप हमारा यहाँ पर मेंटेन। उसकी वजह से आपका जो ये मैट्रिक्स है बिल्कुल प्रॉपर मैट्रिक्स के फॉर्म में ही दिखाई देगा। ठीक है, इसको आप लोग एग्जीक्यूट करेंगे, आउटपुट देखते हैं कैसे आएगा, फिर उसके बाद गेट सी एच करके रीड कर लेगा। देन आउटपुट देखते हैं। आउटपुट में एक मैसेज आपने दिया था डिस्प्ले एलिमेंट, यहाँ पर आप कुछ भी लिख सकते हैं, डिस्प्ले मैट्रिक्स, इस तरीके से भी। फिर आप देखेंगे स्लैश एन था तो कर्सर नीचे चला गया और यहाँ पर क्या डिस्प्ले हो रहा है टेन ट्वेंटी थर्टी, और देखेंगे एक गैप मेंटेन है टेन और ट्वेंटी के बीच में, क्यों, स्लैश टी की वजह से। ट्वेंटी और थर्टी के बीच में भी गैप मेंटेन है, क्यों, स्लैश टी की वजह से। थर्टी के बाद <clears throat> यानी कि तीन एलिमेंट डिस्प्ले होने के बाद वो नेक्स्ट लाइन में जा रहा है, ठीक है, फोर्टी फिफ्टी सिक्सटी। फिर नेक्स्ट लाइन में जा रहा है सेवेंटी एट्टी नाइन्टी।
जो बाद में प्रिंटफ के अंदर आपने स्लैश एन लगा रखा है, वो क्या कर रहा है, कर्सर को नेक्स्ट लाइन में लेकर के जा रहा है। तो इसलिए जब वो नेक्स्ट लाइन में लेके गया, क्यों लेके गया, क्योंकि हमने प्रिंटफ में स्लैश एन लगा रखा है। इस तरीके से आप इस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करेंगे और इसका सेम आउटपुट जो आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, सेम आउटपुट आपका ऐसे ही आएगा। ठीक है, आई होप आप इसको बहुत अच्छे से समझ गए होंगे। धन्यवाद।